सोशल मीडिया पर एक महाराष्ट्र से वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें एक शख्स है जो कि अपनी उंगली काट रहा है और मोदी जी को लेकर कह रहा है कि ये लो मोदी जी हमारी उंगली, और जब तक हमारे भैया और भाभी को न्याय नहीं मिल जाता तब तक हम अपना शरीर का हर एक अंग काटते रहेंगे। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है, जिसके बाद पुलिस प्रशासन पर सवाल उठ रहे हैं। वजह यह है कि इस आदमी ने अपनी उंगली इसलिए काटी है क्योंकि वो पुलिस प्रशासन की कार्रवाई से खुश नहीं है। उसका कहना है कि उसकी भाई और भाभी ने कुछ मंत्रियों के द्वारा उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा था, इस कारणवश उन्होंने आत्महत्या कर ली और उसके बाद पुलिस में जब कंप्लेन दर्ज करवाया गया तो फिर पुलिस भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। अभी वीडियो वायरल हुआ है, पुलिस पर सवाल उठ रहे हैं, तब जाकर अब पुलिस प्रशासन ने इस पर एक्शन लिया है। क्या कुछ खबर सामने आई है आपको सब कुछ हम बताएंगे। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। महाराष्ट्र से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहां भाई और भाभी की आत्महत्या के मामले में धीमी जांच को लेकर एक व्यक्ति ने ऐसा कदम उठाया है। शख्स पुलिस से परेशान होकर कैमरे के सामने अपनी उंगलियां काट लेता है। इंसाफ पाने के लिए मृतक के भाई की उंगली काटने से पुलिस भी हैरान है और अब जब पुलिस पर सवाल उठ रहे हैं तब जाकर उस मामले में एक्शन लिया गया है। आपको बता दें, पुलिस प्रशासन की नजर में जैसे ही वायरल वीडियो गया वैसे ही उनके हाथ पांव फूल गए। उसके बाद जिला पुलिस ने तुरंत ही उस पर एक्शन लिया और अब इस मामले में चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। मामला महाराष्ट्र का है, जहां से एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें एक शख्स ने पुलिस पर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करने का गंभीर आरोप लगाते हुए अपनी उंगलियां काट ली हैं। जी हां, कैमरे के सामने वो आदमी अपनी उंगली काटता है। अपने भाई और भाभी की आत्महत्या की जांच ठीक से और आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होने से नाराज धनंजय नानावारे ने ऐसी दर्दनाक घटना को अंजाम दिया है। इतना ही नहीं बल्कि उसका वीडियो भी बनाकर सोशल मीडिया पर उसने खुद वायरल किया। वीडियो में अपनी कटी हुई उंगली हाथ में लेकर व्यक्ति कहते हुए नजर आ रहा है कि ये लो मोदी सरकार, हर हफ्ते इसी तरह शरीर का हर एक अंग काट कर भेंट करूंगा तुम्हें, यानी कि उस उन्हें गिफ्ट करेगा। सरकार पर सवाल उठाते हुए शख्स ने जब तक उसके भाई और भाभी को न्याय नहीं मिल जाता, कोई कार्रवाई नहीं होती, तब तक ऐसा करने की धमकी देता है। धनंजय के भाई नंद कुमार ननावरे अपने परिवार के साथ महाराष्ट्र के उल्हासनगर में रहते थे, जहां वो पहले स्थानीय विधायक ज्योति कॉलोनी के निजी सहायक रह चुके थे और घटना के बीस दिन पहले ही उन्होंने अपनी पत्नी के साथ बंगले की छत से कूदकर खुदकुशी की थी। जी हाँ, इतना ही नहीं बल्कि खुदकुशी के कुछ दिन बाद ही ननावरे का एक वीडियो सामने आता है जिसमें मृतक ने उल्हासनगर और सतारा के कुछ नेताओं का नाम अपने वीडियो में लिया था। बातों बातों में मृतक ने नेताओं को खुदकुशी के लिए जिम्मेदार ठहराया था, मगर उसके बाद भी उल्हासनगर पुलिस ने जांच तो शुरू की, लेकिन कोई गिरफ्तारी नहीं की गई। इसी बीच जांच को लेकर पुलिस से लेकर क्राइम ब्रांच को दे दिया गया और अब आश्वासन दिया जा रहा था कि उसके भाई और भाभी को न्याय मिलेगा, लेकिन प्रशासन कोई भी खास एक्शन नहीं ले रही थी। जिसके बाद मृतक के भाई ने खौफनाक कदम उठाया है। उसने कैमरे के सामने अपनी उंगली काटी है और मोदी जी को भेंट करते हुए कहा है कि जब तक मुझे न्याय नहीं मिल जाता तब तक मैं ऐसे ही अपने शरीर का हर एक अंग काटते रहूंगा। हालांकि अब इस मामले में कार्रवाई को लेकर स्थानीय पुलिस के एक अधिकारी का कहना है कि सुसाइड नोट के आधार पर घटना के सिलसिले में कमलेश निकम, नरेश नाम के व्यक्ति को, साथ ही गणपति कांबले और शशिकांत साठे नामक व्यक्ति को, यानी कि चार व्यक्तियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। आगे अब उस पर कार्रवाई की जाएगी। हालांकि पुलिस ने अब इन चारों आरोपियों को तब गिरफ्तार किया है जब नंद कुमार के भाई धनंजय ने कैमरे के सामने एक चाकू से अपनी उंगलियां काट ली और वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल किया, तब जाकर इस पर एक्शन लिया जा रहा है। हालांकि अभी भी पुलिस प्रशासन के ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में मृतक के भाई धनंजय ने आरोप लगाया है कि इस मामले में मंत्री शामिल हैं, जिसका नाम उसके भाई ने मरने से पहले एक वीडियो में लिया है। यही कारण है कि पुलिस इस पर एक्शन नहीं ले रही है। लेकिन अब वीडियो सामने आया और पुलिस एक्शन ले चुकी है। अब आगे उस पर पूछताछ करके कार्रवाई की जाती है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। जो भी नई जानकारी सामने आएगी आपको हम बताएंगे। फिलहाल ये जो वीडियो है वो बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है, बेहद ही दर्दनाक वीडियो है। उसमें सामने कैमरे के सामने आदमी अपना उंगली काट रहा है और आगे भी ऐसी घटना को वो अंजाम देगा, ऐसी धमकी दे रहा है। बाकी अब इस पर आगे क्या कुछ एक्शन लिया जाता है आपको हम जरूर बताएंगे। आप ऐसे मामलों को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।